हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम इस वीडियो में गुप्तों का सैनिक संगठन एवं भूमि और राजस्व व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप लोगों का हमारे YouTube channel India old age में एक बार फिर से स्वागत है। और यदि आपने YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित जो भी एग्ज़ाम दे रहे हो उसमें सहयोग प्राप्त हो सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गुप्तों का सैनिक संगठन एवं भूमि और राजस्व व्यवस्था। गुप्तों का सैनिक संगठन। गुप्त शासकों की सेना विशाल एवं सुसंगठित होती थी। सेना का सर्वोच्च अधिकारी महाबलाधिकृत कहा जाता था। देखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकते हैं एग्जाम में कि जो महाबलाधिकृत है वह कौन सा पद होता था? वह होता था गुप्त काल में सेन, सेना का सर्वोच्च अधिकारी। हाथियों की सेना के प्रधान को महापीलुपति तथा घुड़सवारों की सेना के प्रधान को भटाश्वपति कहते थे। सेना में सामानों की व्यवस्था रखने वाले प्रधान अधिकारी को रणभाण्डागारिक कहते थे। ठीक है, गुप्तवंशीय सम्राट स्वयं कुशल योद्धा होते थे तथा व्यक्तिगत रूप से युद्धों में भाग लेते एवं सेना का संचालन करते थे। मंत्रियों के लिए भी सैनिक दृष्टि से योग्य होना आवश्यक था। प्रयाग प्रशस्ति में उस समय के कुछ प्रमुख अस्त्र शस्त्रों के नाम इस प्रकार मिलते हैं। देखिएगा, परशु, शर, शंकु, तोमर, भिन्दिपाल और नाराच। ठीक है, ये गुप्तों के अस्त्र शस्त्रों के नाम थे। ठीक है, तो अब देखिएगा, पढ़ते हैं भूमि एवं राजस्व व्यवस्था का इतिहास। गुप्त युग में भूमि पर सम्राट का स्वामित्व होता था। राजकीय भूमि के अतिरिक्त ऐसी भी भूमि थी जिन पर कृषकों का निजी स्वामित्व होता था। मंदिरों तथा ब्राह्मणों को जो भूमि दान में दी जाती थी उसे अग्रहार कहा जाता था। इस प्रकार की भूमि सभी करों से मुक्त होती थी तथा इनके ऊपर धारकों का पूर्ण स्वामित्व होता था। ऐसे भूमि दानों का उद्देश्य एकमात्र शैक्षणिक एवं धार्मिक था। धार्मिक अनुदानों को सम्राट ग्रहीता के आचरण से अप्रसन्न होकर समाप्त कर सकता था तथा उन्हें दूसरे योग्य व्यक्ति को दे सकता था। गुप्त राजाओं ने भूमि के विकास की ओर विशेष ध्यान दिया था। भूमि कर संग्रह करने के लिए ध्रुवाधिकरण तथा भूमि आलेखों को सुरक्षित करने के लिए महाअक्षपटलिक और करणिक नामक पदाधिकारी थे। न्यायाधिकरण नामक पदाधिकारी भूमि संबंधी विवादों का निपटारा करते थे। सिंचाई की उत्तम व्यवस्था थी। गुप्त शासकों ने कुएं, तालाब, नहरों आदि का निर्माण करवाया था। सम्राट स्कंदगुप्त के जूनागढ़ के राज्यपाल पर्णदत्त के पुत्र चक्रपालित ने गिरनार में सुदर्शन झील के बांध का पुनर्निर्माण करवाया था।
जो लोग राजकीय भूमि पर कृषि करते थे, उन्हें उनकी उपज का एक भाग राजा को कर के रूप में देना होता था, जो सामान्यतः यह छठा भाग होता था। गुप्त अभिलेखों में भूमिकर को उद्रंग तथा भागकर कहा गया है। स्मृति ग्रंथों में इसे राजा की वृत्ति कहा गया है। नारद के अनुसार राजा प्रजा रक्षण के बदले में उपज का षष्ठांश राजस्व के रूप में प्राप्त करने का अधिकार होता है। कालिदास लिखते हैं कि तपस्वियों के तप की रक्षा तथा संपत्ति की चोरों से रक्षा करने के बदले में राजा चारों आश्रमों तथा वर्णों से उनके धन के अनुसार छठा भाग प्राप्त करता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि गुप्तकाल में राजस्व उपज का छठा भाग ही लिया जाता था। भूमिकर नकद तथा अन्न दोनों में दिया जा सकता था। राजस्व का दूसरा प्रमुख स्रोत चुंगी था, जो नगर में आने वाली वस्तुओं के ऊपर लगाया जाता था। ठीक है, किसी किसी स्थान पर भूतोपात प्रत्यय नामक कर का उल्लेख मिलता है। अल्तेकर के अनुसार यह राज्य में उत्पन्न होने वाली वस्तुओं, जिन्हें भूत भी कहा गया है, तथा भीतर आयात की जाने वाली वस्तुओं, जिन्हें उपात कहा गया है, के ऊपर लगाया जाने वाला कर था। समकालीन लेखों में विष्टि अर्थात बेगार का भी उल्लेख किया गया है। वात्स्यायन के कामसूत्र से पता चलता है कि गांवों में किसान स्त्रियों को मुखिया के घर के विविध प्रकार के काम जैसे अनाज रखना, घर की सफाई, खेतों पर काम करना आदि करने के लिए बाध्य किया जाता था और इसके बदले में उन्हें कोई मजदूरी नहीं मिलती थी। इन सब के अलावा व्यापारिक वस्तुओं, चारागाहों, वनों, नमक आदि पर भी कर लगाए जाते थे, जिससे राज्य को प्रभुत आय होती थी। सीमा बिक्री की वस्तुओं आदि पर जो कर लगते थे उसे शुल्क कहा जाता था। स्कंदगुप्त के बिहार लेख में सोलकिक नामक पदाधिकारी का उल्लेख मिलता है। वह सीमा शुल्क विभाग का अधीक्षक होता था। उसे व्यापारियों तथा सौदागरों के माल पर कर लगाने तथा उसे वसूल करने का अधिकार था। राज्य की आय का एक अन्य महत्वपूर्ण स्रोत भूमि रत्न, खानों की खुदाई तथा नमक का उत्पादन था। इन सभी के ऊपर राज्य का एकाधिकार होता था। अपराधियों के ऊपर जो जुर्माने लगाए जाते थे उनसे भी पर्याप्त धन को राजकोष में जमा होता था। गुप्त युग की कर व्यवस्था उदार सिद्धांतों पर आधारित थी। इस काल की रचना कामंदकीय नीतिसार में शासक को सलाह दी गई है कि जिस प्रकार सूर्य अपनी किरणों से जल ग्रहण करता है, उसी प्रकार से राजा थोड़ा थोड़ा धन ग्रहण करे। राजा के आचरण की तुलना गवाले तथा माली से करते हुए कामंदक लिखते हैं कि जिस प्रकार ग्वाला पहले गाय का पोषण करता है तथा फिर उसका दूध दुहता है तथा जिस प्रकार माली पहले पौधों को सींचता है तथा फिर उनका चयन करता है, उसी प्रकार राजा को पहले प्रजा का पोषण करना चाहिए और फिर बाद में उससे कर ग्रहण करना चाहिए। अतः हम कह सकते हैं कि गुप्त सम्राटों ने इस आदर्श का अश्वमेव पालन किया था। ठीक है, तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्तों की सैनिक व्यवस्था, गुप्तों की भूमि एवं राजस्व व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की। एग्जाम की दृष्टि से ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अतः वीडियो को अच्छे से देखना और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।